लोगों की जान जा रही है तो क्या हुआ आंकडा 300 के पास जा पहुँचा है तो क्या हुआ महोदे को हसी आती है खिल खिला कर हसते हैं पता नहीं किस मिट्टी के बने हैं सहाब अस्पताल जाकर मरीजों से मिलते हैं चीक पुकाड तो सुनी ही होगी और बाहर आते ही ऐसी सम्वेदध हिंता महोदे को न तो हालात का अन्वाजा है और नहीं अपने पद का खुद सांसद रह चुके हैं, पत्नी सांसद रह चुकी है और अब भाई सांसद है लेकिन बाहुपली सुरजभान सिंग को तो हसी आती है लुजपा के रास्ट्रियों पर द्यक्ष अपने समर्थकों के साथ ठाहा के लगाते हैं वो भी हॉस्पिटल परिसर में जहाँ पर पिछले पांच दिनों में 20 लोगों ने जान गवा दी है साहब को जब मरीजों की फिक्र ही नहीं थी तो आये क्यूं थे पिकनिक मनाना था तो कहीं और चले जाते मरहम नहीं लगा सकते तो कम से कम जखम को तो मत हीं खुरे दिये दरसल बिहार में पांच दिनों से भीशन गर्मी और लू का कहर चल रहा है इसी वज़े से मंगलवार को बिहार के अलग अलग जिलों में 47 लोगों की मौत हो गई इसके साथ ही मौत का आकड़ा 275 पार कर गया है हालाकि आपदा प्रभंदन विवाद के आकड़ों की माने तो लू से अभी तक 90 लोगों की ही मौत हुई है नवादा के सदर अस्पताल में अब तक 20 लोगों की मौत हुई है वही मिली जानकारी के अनुसार अब तक कुल 129 मरीजों का इलाज सदर अस्पताल में किया गया है इस भयानक स्थिती को देखते हुए शायद लोजपा के रास्ट्रिय उपाद्यक्ष और पूर्विसांसद सुरजभान सिंग सदर अस्पताल पहुँचे मरीजों से मिले, इमर्जनसी वार्ड, सर्जिकल वार्ड और नशा मुक्ती वार्ड गए इसके बाद सियेस चेमबर में सिविल सर्जन सदर अस्डियम से मिले और फिर बाहर निकले तो हसी आ गई काफी कमी रतिया है अभीटत्काल सर्ची जीसे की में है और इसमें दितनी सुधार होगा तुद्धाइब का रहार वो कहते हैं कि आपदा की घडियर और एसी दौरान पूर्वसांसद महोदे को हसी आ जाती है बाहु बली सुरजवान सिंग ठाहा के लगा देते हैं आपदा पर हसी वहरेवा प्रॉप सुर्ण धूर्वसांस